मैं रोशन जायसवाल एक बार फिर से आपके बीच कोरोना के ताज़ा सूरत हाल को लेकर आ पहुंचा हूं Varanasi से। Varanasi में सबसे पहले बात करेंगे उन कामगार, मजदूर और नौकरी पेशा लोगों के बारे में जो न केवल बनारस बल्कि पूरे पूर्वांचल और बिहार का रुख इसलिए कर रहे हैं क्योंकि जिन राज्यों में कोरोना फैला हुआ है वह वहीं काम करते हैं। दिल्ली में लगे लॉकडाउन और महाराष्ट्र के बिगड़ते हालात और गुजरात के बदतर होते स्थिति को देखते हुए ये मजदूर, कामगार और नौकरी पेशा लोग लगातार हजारों की संख्या में Varanasi लौट रहे हैं। बस स्टेशन से लेकर रेलवे स्टेशन खचाखच भरे हुए हैं और जो ट्रेनें लौट रही हैं उसमें भी थोड़ी सी भी जगह नहीं है। इन मज़दूरों में लौटने वाले सबसे ज़्यादा महाराष्ट्र के नासिक, पुणे और मुंबई के लोग हैं, तो दिल्ली से भी भारी तादाद में लोग आ रहे हैं, तो वहीं गुजरात के सूरत से भी बुनकर तबका यहाँ पर लौट रहा है। इनसे बात करने पर इन्होंने बताया कि हालात इन प्रदेशों के बदतर हो चुके हैं और उनको पिछले साल जैसी स्थिति का सामना न करना पड़े और कहीं लॉकडाउन न लग जाए, इसके लिए वह वापस लौटने में ही अपनी भलाई समझ रहे हैं, क्योंकि इन प्रदेशों में अब बड़ी मुश्किल से ही दो वक्त की रोटी यह कमा पा रहे हैं। अब बात कर लेते हैं Varanasi में बढ़ते कोरोना संक्रमण की। Varanasi में एक बार फिर कोरोना का ग्राफ तेज़ी से बढ़ता दिख रहा है, क्योंकि मंगलवार की सुबह जारी बुलेटिन में 801 नए संक्रमित मरीज मिले हैं और अब कुल सक्रिय मरीजों की तादाद साढ़े सोलह हज़ार से भी ऊपर जा पहुंची है। एक बार फिर मंगलवार को Varanasi में बेड, ऑक्सीजन और रेमडेसिविर इंजेक्शन की कमी की तमाम शिकायतें सुनने में आई हैं। अब बात करेंगे उस मार्मिक और दिल दहला देने वाली तस्वीर की जो बड़ी तेज़ी से ही Varanasi से वायरल हो रहा है। दरअसल ये तस्वीर है उस युवक विनीत सिंह की जो अपनी मां के कदमों में मौत के आगोश में पड़ा हुआ दिख रहा है। विनीत सिंह दिसंबर में आया तो था Varanasi के अपने जौनपुर के मड़ियाहू में एक शादी में शरीक होने, लेकिन तभी से उसकी तबीयत बिगड़ती चली गई और जैसा कि परिवार वाले आरोप भी लगा रहे हैं कि लगातार BHU दौड़ने के बावजूद कोई भी डॉक्टर उनको देखा नहीं और सोमवार को भी यही हुआ, जब विनीत की तबीयत बिगड़ी तो कोई भी डॉक्टर, आरोप के मुताबिक है कि कोई भी डॉक्टर उनको देखने तक को तैयार नहीं हुआ और वहीं विनीत की मौत अपनी मां की कदमों में ई रिक्शा पर बैठे-बैठे ही हो गई।
अब बात करेंगे BHU आईआईटी के उन छात्रों की जिनके सब्र का बांध टूट गया और वो उन्होंने जमकर हंगामा भी किया, क्योंकि BHU आईआईटी की ओर से हॉस्टल खाली करने का निर्देश दिया गया था, लेकिन यह हॉस्टल खाली करने का निर्देश स्वेच्छा से दिया गया था, न कि ज़बरदस्ती। आज जब आईआईटी BHU के हॉस्टल विवेकानंद के बाहर ताला जड़ा हुआ मिला तो इन छात्रों के सब्र का बांध टूट गया और उन्होंने जमकर इस पर आपत्ति भी दर्ज कराई। आईआईटी BHU के इन छात्रों का कहना था कि पहले उनके मेस का खाना बंद कर दिया गया और अब वाईफाई, बिजली और पानी को भी काटने की बात कही जा रही है। छात्रों ने यह भी आरोप लगाया कि ऐसे तमाम उनके साथी छात्र हैं जो कोविड पॉजिटिव थे, लेकिन आईआईटी BHU प्रशासन ने उनको ज़बरदस्ती उनके घर की ओर लौटा दिया। अब ऐसे हालात में वह रिस्क उठाकर जाए भी तो कहाँ जाएं। फिलहाल UPTak के लिए Varanasi से इतना ही। आगे फिर मुलाकात होगी, मुझे दीजिए इजाज़त।